तैप्स ऑफ ओवियूल के हम बात देखें कि मेगा स्पोरोगिनेसिस की प्रोसेस क्या रहती है सबसे पहले हमें यह पता है कि यह इस ट्रक्चर ओवियूल की इस ट्रक्चर के अंदर यह जो बीच वाला रीजन होता है इसे हम बीजांड काई या नूसेलस कहते हैं अभी सिर् उससे पहले की बात कर रहे हैं अपन स्टार्टिंग में जब माली जी ये flower बना है उसके अंदर female part बना है और लेकिन उसके अंदर embryo sac नहीं बना भी तक ठीक है तो अपन स्टार्टिंग करते है new cellus ये जो new cellus है इस new cellus के अंदर जो structure होती है उस structure में hypodermal cells hypodermal cell ये जो hypodermal layer होती है इस hypodermal layer में से यानि देखिए सबसे एक उपर वाली होगी layer फिर उसके बाद अंदर वाली तो अंदर वाली जो layer है उसके जो cells होती है उस cell में कुछ cell ऐसी होती है जो R की sporial mother cell की तरह काम करना शुरू कर देती है R की sporial mother cell या initial cell initial cell की तरह काम करना शुरू कर देती है अब ये जो R की sporial mother cell होती है इसके अंदर division होता है division होने से जो है primary parietal cell तथा primary sporogenous cell बनती है primary parietal cell और primary sporogenous cell बनती है ये जो cell बन रही है इसमें primary parietal cell या तो division कोई नहीं करेगी और या करेगी तो ये क्या बनती है सिरफ wall की formation करती है ठीक है जैसा हमने उसमें भी पढ़ा था enter wall बनने के लिए ये cell यूज़ हो रही थी primary sporogenous cell ये cell क्या करती है कि जो sporo बनाने वाली cell होती है जिसे पर starting या initial cell कहते है mmc cell mmc cell जिसे कहते है megaspor mother cell megaspor mother cell अभी जो megaspor mother cell है जिसे mmc cell कहते है ये cell इस primary sporogenous cell से बन जाती है अब इस एक cell के अंदर क्या होता है division होता है कौन सा division होता है meiosis होता है meiosis और इसमें जब meiosis होगा तो इसमें linear form में linear मतलब linear मतलब रेखिये रूप के अंदर इस तरीके से 4 megaspor बनते है ये जो 4 megaspor बनते हैं इनमें से 3 megaspor तो क्या हो जाते है डेस्ट्रोई या डिजन्रेट हो जाते हैं डिग्रेट लिख देते हैं अपन डिग्री डेशन हो जाता है इनका और एक जो है वो एक्टिव रह जाता है अब यह जो एक्टिव है वो इन डिग्रेट हुए जो डेस्ट्रोई हुए जो माइगा स्पोर्स होते हैं इनको यह चलकर किसकी formation करेगा, embryo sac की formation करेगा, embryo sac बनाएगा, embryo sac जिसके अंदर 7 cell और 8 nucleus structure होती है, clear है, तो सबसे पहले हमने याद रखना है कि गुरू बिजानु जनन या mega sporogenesis क्या है, एक ऐसी process है, जिसके अंदर हम archi sporial cell या initial cell से 4 mega spor की formation करते हैं, उसे mega sporogenesis करते हैं, जिसमें से 3 जो है वो degrade हो जाते हैं, और degrade होने के बाद में उनका use active mega spor है, active mega spor जो है, वो nutrition के form में उसको use कर लेता है, तो यह हमारी structure किसकी थी, mega sporogenesis की.